प्राग एतिहांसिक को हम कितने कालखंड में बाटे हैं प्राग एतिहांसिक को कितने कालखंड में बाटे हैं तीन भाग में बाटे हैं ठीक है एक और आएगा काफ से तामर पासान वो बनेगा लेकिन पहले तीने वाला जो कर लेते हैं पहला था था पुरा पासान काल फूर पासान दूसरा था मध्यपासान में अंतिय एस्ष्टिक कारेकरम शुरूह था पासान और तीसरा था नाप पासान काल करने ठीक है अब देखें पुरा पासान काल में क्या हुआ था हर एक पॉइंट हम यहां पर जल्दी से लिखते चलते हैं ठीक है पुरा पासान काल में मानव चलना प्राइब भी किया था सबसे पहले मानव पहले रुख जाइए यहां से स्टार्ट करते सबस इसका समय ही लिख देते हैं सबसे पहले इसका समय 25 लाख से 12000 साल तक समय चला था ठीक है 12000 तक उसके बाद दूसरा पॉइंट है कि यह आया था कहां अफिरका में अफिरका में आया था और चलना प्रारणभी किया था आग की खोज कर लिया था खाना बदोस्थ था खाना बदोस्थ था खादे संगराहग था खाद्य संगराहग और खुच्छ छुट रहे हैं खादे संगर्हग था यह सब हो retro बस इतना पॉइंट आप द्यान रखेगा इस से हर एक से question आपको पूछा जाएगा तीक है और सबसे लंबा कालखंड यही चला था इस कालखंड को क्या कहा गया है पासान युग इसी को कहा गया है ठीक है चली अब मध्वत्वासान में दू यूग को चीज़ याद याद रखना है ज्याद नहीं रखने हैं सब्सक्राइध में आपको याद रखना था मोलीत क्या है मैं माइक्रों जी थ आब यह मPadलight हमाइक्रों मतलब होता है छोटा और लीत होता है पत्थर पहले क्या था बरे-बरे-पत्थर का उपियोग लीजिए हम भोजन मतलब जानवर को मार करके भोजन के लिए करते थे ठीक ना उसकी बात हम लोग थोड़ा साध्वांस होते चले गया हम लोग थोड़ा से समझदार हुए तो छोटे-छोटे पत्रों का उप्योग करते हैं उससे और ज़्यादा एडवांस हुए तभी हम लोग क्या कर रहे हैं कि पहले तीर से होता था सिकार लेकिन अभी देख लिए हैं बंदूग से होता है बम से होता है परमानु बम आ गया कि एक बार में पुरा प्रिथिविये साफ कर दें ऐसा भ्यंकर हथियार आ गया लेकिन उस समय का हथियार क्या था बरा पत्थर था पुरा पासानक सबसे पहले उन्होंने आवास देजिए अवास यह बनाया अब इसलिए बनाया कि उन्होंने वहां से भगाया गया फिर का में भदेरे जंगल लुप बहुत सारह जंगल है वहां में जानबर की संख्यां बहुत कम मातरा मिलता है वहां पर में लुवट हो घूर दूर्सitist खाते थे फल तो कुछ दिन के पाद संग जाता है और वह तिकते रही थी एक जगा एक जगा से दूसरे जगा भ्रह्मन करते रहते ताकि कोई उस पर आकरमन कर दे इस तरीके से चलता था ठीक है लेखिन आकी खोज तो सिख लिए थे तो वह सब बाद में करेंगे कहानी पहले यहां समझते आवास इसलिए बनाया गया कि जब फल को खाते थे तो फल खाने के बाद जब बच जाता था तो वह लोग सोचते थे तो वहां पर निकल आया है और उसमें बहुत सारे मतलब कि क्या निकल गये हैं फल लगे हुए बहुत मीठे मीठे फल मतलब लगे हुए है तो उन्होंने इससे एक सीख लिया कि अगर हम किसी चीज को अंदर जमीन के अंदर डाल देते हैं फल को तो इससे एक पेर बन जाता है और वह भी फल देने लगता है तो खेती की सुरुवात और उसको रिकठ ये कर करने के लिदे अवास बनाया गर नहीं के यास कहां पर बनाया गट भी सुलेमान इबन किरथर पहाड़ी नहीं केके बीच सुलेमान बसक्राइब किरफर फ़ाड़ इस यह ध्यान कुछ कुछ पॉइंट आपकोระट तो होगा पिछले दिन आप सोची कि यहीं हमको पढ़ा रहें कुछ-कुछ पॉइंट जरू इसमें एड होते चले जाएगा इतिहांस का नाम ही है कि आप बढ़ते जाएए और उसमें जीते जाएए इतिहांस रटने से की गई थी और अब सबसे पहले किसका किया त्योह का जियेंortion और जणीछ एक को पालत बनाया गया त्यविए तो जब ज्यादा मातरा में hu там Spinach मैं अभी ऊसको रखने के लिए एक जग रखने के लिए कुछ तोत्जहिए तो रखने के лिए कुछ सब्सक्राइश को मों क्या हुआ और कुछ दिन के बाद क्या हुआ कि वह घरा टाइब बने अधिया मतलब जैसे डेवलप होते गया उन्होंने घरा टाइब का बनाकर उसको मनका बना दिया जिसमें अन कोई कठा करके रखा जा सके तो मन का सबसे पहले कहां पर बनाया गया था नापासान काल में मन का ठीक है और एक पॉइंट और यहां पर ध्यान रखिए कि अधिक मात्रा में अगर कुछ सामागरी एक जगह से दूसरे जगह ले जानी होगी तो इसके लिए बहुत सारे आदमी की अब सकता पड़त हैं जिसको खोज की धुनसबार रहती कि की नहीं हम करेंगे तो करेंगे ठीक है समय मिट्टी का बनाया है गोल Yang ndg gast कर्णा बना दिया गया था ताकि उस पर डाल करके आप एक जगर से दूसरी जगर समान ले जाने में बहुत आसानी थी तो इस तरीके में आपको यह सब किया गया तो इस तरीके से आप आप याद किजिएगा इसका कालखंड हम बता देते हैं दोनों का कालखंड छुटी है यह 25 लाग से 12,000 तक चला था यह 12,000 से पांच,每,000 तक चला थां किसी में ज्यादी कम दिया रहता है तो अप्रोक्स मान के चलेगा यह समय्ठी और यह 5,000 dan से दो हजार तक चला था ठीक है एप्रोक्स मत मान के चलेगा सबसे लंबा कालखंट पुछेगा था पचीस लाग से बारा हजार तक चले चला था और सबसे पहले कहां आया था फिरका में आया था चलना प्राडम किया था आकी खोज खाना बदोस खादे संग्रहक और पासानियो अधाल धियान रखी आपको कितना कुष्टन हो गया आप देखो इससे हम कितना कुष्टन बना सकते एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ आठ नो दस ग्यारा बारत तेरह चौदा पंड़ा सुल्ला सतरह ठारह उनाइस बीस बेस दुना चालीस हम कुष्टन बना सकते हैं आरेंज करना मेरा काम सब्सक्राइब कांट करने वाला कि सब्सक्राइब कर सकता है अब कर सकती बिसमीनेट के वीडियों में और नहीं समझें नहीं पढ़ाई किया जाएगा नहीं समझमें तो हमको बोली और इस तरीके से आप पॉइंट वाई पॉइंट कर लीजे हम प्रसाइड हो जाते हैं इसको नोट कर लिए ठीक है और अपने एक कोपी त्यार कर लिए जिसमें आप खुद करके समझ सके कि कौन पॉइंट किसलिए हम को दिया गया कल क्या करेंगे कल हम इसमें बात करेंगे कैसे कुष्चन को एरेंज किया जाता है फिर इसके बाद मन इसक सारे बता हैं इस पर कमांड कर लिए कोई दिक्कत नहीं एक बार में कमांड कर लिए फिर काल इस पर हम पूरे डिटेल से बात करेंगे अगले वीडियो में तब तक कि लिए कि एक बार खुद से रिवीजन करने का प्रयास किजिए और आप क्या किजिए आप दूसरे को हां हम भी पर खुद आपको पढ़ा रहे हैं सोचिए पढ़कर आपको पढ़ा रहा है तो कितना मजता है हमें को आपको पढ़े प्ढ़ा है कोई दिक्कत नहीं परके पर होड़ाने जदना बढ़ता हम यहीं है अच्छा कहावत है कि एक बहुत अच्छा प्यारा सा कहावत है याद नहीं आ लेकिन फिर कभी सुना देंगे आपको ठीक है आज के लिए इतना ही रहने देते हैं को